One two three. Hello ladies and gentleman, जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैंने शुरू करते ही तालियां बजा दी और वो तालियां बजाने का कुछ मकसद था, जो कि आपने टाइटल भी देख लिया होगा कि टाइटल में लिखा हुआ है CLAP FOR YOURSELF. इसका क्या मतलब है? आज की इस वीडियो में मैं आपसे एक सवाल करने जा रहा हूँ। वो सवाल सुन के आपको थोड़ा अजीब सा भी लगेगा, लेकिन आप बोलेंगे अच्छा ठीक है, सही है। तो आइए मैं आपको सवाल बताता हूँ, सवाल क्या है। तो सवाल ये है मेरा आपसे कि हम किसी शो में जाते हैं, किसी की बर्थडे होती है, आ, किसी की कोई अचीवमेंट होती है, किसी ने कुछ अचीव किया, तो हम उसके लिए तो तालियां बजा देते हैं, लेकिन क्या हम अपने लिए कभी तालियां बजाते हैं? क्या हम अपने लिए clapping करते हैं? जी हाँ, तो आज इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि हमारे माइंड में दो तरीके की थिंकिंग है। सबसे पहले एक थिंकिंग तो ये है जो कहती है कि रिलैक्स करो, आराम करो, इंजॉय करो। एक थिंकिंग है जो कहती है काम करो, जो भी काम है, पढ़ाई है, जॉब है, बिजनेस है, जो भी है, काम करो। तो ये दो थिंकिंग हमारी साथ साथ चल रही होती है, लेकिन इसमें कुछ बैलेंस नहीं रह पाता। इसमें बैलेंस होना बड़ा ज़रूरी है। बैलेंस कैसे होना ज़रूरी है? अगर आप कहते हो एंजॉय ही करना है तो ये भी ख़तरनाक है। अगर आप कहते हो एंजॉय नहीं करना और सिर्फ काम करना है, ये भी गलत है। तो इन दोनों थिंकिंग में एक चीज़ का फ़र्क है। एक थिंकिंग जो कह रही है कि एंजॉय करना है, वो थिंकिंग बेसिकली शॉर्ट टर्म चलती है, वो शॉर्ट टर्म सोचती है, वो शॉर्ट टर्म को आगे एक पैटर्न में काम करती है। शॉर्ट टर्म का बस वो, वो बस शॉर्ट टर्म, हाँ बस Facebook यूज़ कर लो, इन यूट्यूब यूज़ कर लो, Instagram यूज़ कर लो, Twitter यूज़ कर लो, Snapchat पे videos बना लो, स्नैप बना लो, ठीक है, स्ट्रीक्स बना लो, तो ये क्या है, शॉर्ट टर्म है, ठीक है। लेकिन लॉन्ग टर्म कौन करती है थिंकिंग? लॉन्ग टर्म किसका काम है? ये वाली थिंकिंग का, जो ये सोचती है कि आगे क्या करना है, काम करना है, अपने वक्त को ज़ाया नहीं करना। तो ये थिंकिंग कौन सी है? जो काम करने वाली है। और दूसरी थिंकिंग कौन सी है? जो एंजॉय रिलैक्स करने वाली है। तो एक शॉर्ट टर्म है, एक लॉन्ग टर्म है। तो अब इसमें से कोई भी थिंकिंग को हमें बंद नहीं करना कि नहीं बस एंजॉय नहीं करना या एंजॉय ही करना है, काम नहीं करना। तो दोनों थिंकिंग में बैलेंस होना चाहिए, जिसकी जितनी नीड है। अब जो 19 साल के हैं, 20 साल के हैं, मेरी तरह की एज ग्रुप के हैं, 25, 18, 17, 15, 20, 21, जो भी है, जो भी एज ग्रुप है आपका, जो यंगस्टर्स हैं, तो उनकी डेवलपमेंट हो रही होती है अभी इस वक्त, इस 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 माइंड में बेसिकली डेवलपमेंट हो रही होती है कि क्या चीज़ डोमिनेंट होगी। तो बेसिकली आपके माइंड में जो काम करने वाला, काम करने वाली थिंकिंग है वो डोमिनेंट होनी चाहिए, लेकिन एंजॉय करने वाली थिंकिंग बंद नहीं करनी, उसको भी आपने साथ साथ लेके चलना है। लेकिन उसको कैसे साथ साथ लेके चलना है? हाँ, फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ, ठीक है। आपको कोई काम करना था, वो आपने काम कर लिया, आपने कुछ अचीव कर लिया, तो अब आपको ये नहीं सोचना कि यार नहीं अब मुझे अगले काम की तरफ जाना है, अगला काम भी करना है, वहाँ पे रुकना नहीं है, लेकिन वहाँ पे थोड़ी देर कुछ सेकंड्स का ब्रेक लेकर अपने आप को अप्रिशिएट ज़रूर करना है कि वाओ नाइस, बेहतरीन। एक क्रिकेटर है, वो छक्का लगा रहा है, उसने छक्का लगाया, बॉल स्टेडियम के बाहर चली गई, लोग उसके लिए तालियां बजा रहे हैं, तो वो दिल में अपने आप को अप्रिशिएट करे कि वाह अच्छी बात है, ज़बरदस्त, अगली बॉल पे भी छक्का लगाना है, अगर बॉल अच्छी हुई, बॉल छक्का लगाने वाली हुई तो मैं छक्का लगा दूंगा, चौका लगाने वाली हुई तो चौका लगा दूंगा, अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट करूंगा, लेकिन अभी के लिए गुड जॉब। तो अपने आप को बेसिकली क्या करना है, अप्रिशिएट करना है। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने लिए तालियां ही बजाएं, इसका मतलब ये कि आप अपने आप को अप्रिशिएट करें। तालियां बजानी है अलग से, कोई नहीं देख रहा, कोई आसपास नहीं है, आपने तो तालियां बजा दी, हाँ बस सही है, ठीक है। लेकिन जब कोई है सामने, चार लोग हैं, तो अब वो तो कुछ और ही समझेंगे, बोलेंगे पागल हो गया है, तो फिर क्या करना है, आपने ख़ुद को दिल ही दिल में अप्रिशिएट कर लिया कि गुड जॉब। कोई भी चीज़ आपने अचीव की, छोटी सी छोटी चीज़ हो, बड़ी सी बड़ी चीज़ हो, अगर आपने कुछ अचीव किया है तो आप अपने आप को बेसिकली अप्रिशिएट करें। क्यों करें उसका भी रीज़न मैं आपको बाद में देता हूँ, लेकिन मैं आपको एक और बात साथ साथ बता दूँ, रिवॉर्ड दें। ये रिवॉर्ड है बेसिकली, आप अपने आप को अच्छे अल्फाज बोल रहे हैं, अप्रिशिएट करें। कभी कोई आपको अप्रिशिएट करता है कितना अच्छा लगता है, कोई आपकी तारीफ़ करता है कितना अच्छा लगता है। तो अगर हम खुद को अप्रिशिएट करेंगे तो सबकॉन्शियसली हमें अच्छा लगेगा कि हाँ अप्रिसिएशन मिली है। अब अप्रिशिएट भी किसी गलत काम के लिए नहीं करना, अच्छे काम के लिए करना है। आपने कोई शेड्यूल बनाया, आपने शेड्यूल फॉलो कर लिया, तो रात को पंद्रह मिनट बीस मिनट आपने सोशल मीडिया स्क्रॉल कर लिया। अब वो सोशल मीडिया स्क्रॉल क्यों किया या वो काम क्यों किया जो रिलैक्स वाला है? क्योंकि जो वो रिलैक्स वाली थिंकिंग है, जो वो ये कहती है कि यार इंजॉय करो इंजॉय करो, तो वो, वो उसको भी आपने साथ लेके चलना है, लाइक I said before. तो उसको साथ लेके कैसे चलना है कि आपने पहले काम कर लिया, अब आपने काम करने के दौरान कभी भी आपको ऐसा लग रहा है कि यार काम नहीं करना, तो आपने ये सोचना है कि काम कर लोगे तो इन्जॉयमेंट मिल जाएगी, तो काम हो जाएगा, इन्जॉयमेंट भी हो जाएगी। तो बेसिकली दोनों को एक दूसरे पे डिपेंडेंट रखना है। इन्जॉय तो आपने लाइफ के हर मोमेंट पे करना ही है। मैं अभी वो इन्जॉयमेंट की बात कर रहा हूँ जो वो वाली थिंकिंग की है। शॉर्ट टर्म, Facebook स्क्रॉल कर लिया, ठीक है, आपने कोई मीम्स देख ली, फ़नी वीडियोस देख ली, किसी से बातें कर ली, तो क्या हुआ, ये क्या है, ये इन्जॉयमेंट है, शॉर्ट टर्म इन्जॉयमेंट। तो उसकी वो भी राज़ी और जो काम करने वाला, काम करने वाली थिंकिंग है वो भी राज़ी, तो दोनों राज़ी, ठीक है। लेकिन काम आपने ज़्यादा करना है, एंजॉय ज़्यादा नहीं करना। एंजॉय आपने लाइफ के हर मोमेंट को करना है। अगेन रिपीट, वो वाली चीज़ को यहाँ मत लाइएगा, वो एक अलग टॉपिक है, ठीक है, लेकिन ये एक अलग टॉपिक है। ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म एंजॉयमेंट है। तो शॉर्ट टर्म एंजॉयमेंट आपने करनी है, लेकिन वो एक टाइम के लिए करनी है। ज़रूरी नहीं है मैंने यहाँ पंद्रह मिनट कहा तो पंद्रह मिनट ही करें, आधा घंटा भी कर सकते हैं, मसला नहीं है, ठीक है। लेकिन बैलेंस करके चलना है, वो आपने अपनी नेचर के हिसाब से देखना है। और साथ ही साथ अब आपने Monday to Saturday schedule follow किया, तो अब आप संडे को क्या कर सकते हैं, संडे को आप रिलैक्स कर लिया। काफ़ी अरसे पहले की बात है, लेकिन मुझे अंदाज़ा हो गया था उनसे बात करके। कुछ लोग थे जो जॉब करते थे, तो उनसे जब मेरी बात हुई तो बेसिकली उनकी बातों से समझ में आया कि संडे को उनकी छुट्टी थी और मंडे टू सैटरडे उनके काम थे, मतलब उनको जाना होता था कंपनी में जॉब करने के लिए। तो वो मंडे को एनर्जी होती थी क्योंकि संडे को छुट्टी हुई हुई होती थी, तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे चल जाता था। फिर थर्सडे को काम करने का उनका दिल नहीं होता था, तो वो अंदर ही अंदर सोचते थे कि यार बस संडे का दिन, संडे की छुट्टी आने वाली है। तो जब वो उन्होंने मुझे बताया तो मुझे याद आया कि स्कूल कॉलेज में भी अक्सर हम ये करते थे कि थर्सडे को फ्राइडे को जाने का दिल नहीं कर रहा, सैटरडे को जाने का दिल नहीं कर रहा, अगर सैटरडे को किसी की स्कूल है तो। तो हम ये सोचते थे यार वीकेंड आने वाला है ना, फिर वीकेंड आता था, फिर मंडे ट्यूसडे एनर्जी होती थी, वेडनेसडे भी एनर्जी होती थी, फिर थर्सडे को दोबारा एनर्जी डाउन। तो बेसिकली क्या करते थे हम, एक को दूसरे पे डिपेंड कर देते थे। जब हमें इंजॉय करना होता था तो हम बस काम करके इंजॉय कर लेते थे कि बस हाँ अभी होने ही वाली है, अपने आप को एक आसरा दे देते थे और संडे को एंजॉय कर लेते थे। तो ये बेसिकली आपने अपने साथ एक तरीके से गेम खेलनी है और ये बड़े मज़ेदार की गेम हो, मज़ेदार गेम है, इससे आपके काम भी हो जाते हैं और आपकी एंजॉयमेंट भी हो जाती है। हमारा माइंड, हमारा ब्रेन एक लूप में, एक पैटर्न में, एक साइकिल में, ये भी कह सकते हैं एक रिदम में काम करता है, ठीक है। तो वो एक सीक्वेंस में काम करता है। मैंने पांच चीज़ें इसलिए कह दी, जिसको जो समझ में आ जाए, पांचों का मतलब एक ही है, ठीक है। तो उन्हें उस, उस ब्रेन को पता है कि अभी ये होना है। जैसे ही रात होती है हमें नींद आने लगती है। बहुत सारे लोगों को रात में नींद आ जाती है, कुछ लोगों को सुबह नींद आ जाती है। वो क्यों आती है? क्योंकि वो लोग सुबह ही सोते हैं, रात को जागते हैं तो उन्हें सुबह नींद आती है, ठीक है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो आप चीज़ को चेंज कर सकते हैं, ऐसे एकदम से चेंज नहीं होगी, लेकिन हो सकता है, ठीक है। लेकिन द पॉइंट इज़ कि वो एक पैटर्न बनाना पड़ता है। आपने अपने ब्रेन में एक पैटर्न बना लिया कि भाई रोज़ अगर आप ये शेड्यूल फॉलो करोगे जो मैंने शेड्यूल बनाया है, तो रात को आपको पंद्रह मिनट बीस मिनट एक, एक एन्जॉयमेंट वाला काम मिलेगा, ठीक है। तो वो क्या होगा, आपका ब्रेन भी राज़ी, तो आपको उस वक्त जब आप काम कर रहे होगे तो आपको डिस्ट्रैक्शन नहीं होगी कि यार मैं सोशल मीडिया यूज़ कर लूँ, क्योंकि आपको पता है कि अगर आप ये काम कर लोगे तो रात को आपको आधा घंटा एक प्रॉपर सोशल मीडिया के लिए मिलेगा। तो उस वक्त आप सोशल मीडिया यूज़ करोगे, उस वक्त आपको ये टेंशन नहीं होगी कि अगर आप, आपने कोई काम करना है, ठीक है। और जब आप काम कर रहे होगे तो आपको ये टेंशन नहीं होगी कि यार आपने सोशल मीडिया फॉलो करना है। तो बेसिकली आपने अपने आप को डिपेंडेंट कर दिया, एक, एक, एक को दूसरे पे डिपेंडेंट कर दिया। किसी को भी ज़्यादा वो नहीं करना, प्रायोरिटी नहीं देनी कि यार बस यही करना है, काम ही करना है या सिर्फ इंजॉय ही करना है, दोनों साथ साथ लेके चलो। तो जी तालियां बजाएं, अप्रिशिएट करें अपने आप को, आ, अपने आप के लिए clapping करें। जी हाँ, अपने अप, आप जब कुछ अचीव करें तो उसमें आप अपने आप को गुड जॉब कहें, कीप इट अप कहें, अपने आप को आ, अच्छे अल्फाज कहें ताकि आप लाइफ में आगे बढ़ सकें। तो ये था आज का हमारा टॉपिक।
बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे यार ये क्या अजीब सी बात है, वो कहते ही रहेंगे, लेकिन जो इस चीज़ पर फॉलो करेगा, जो इस चीज़ को फॉलो करेगा, ऑब्वियसली कुछ अरसे बाद आपको उसके बेनिफिट्स नज़र आएंगे। एक बार जाते जाते हो जाए तालियां। बाय।